तो दोस्तों, मैंने जो पिछली मूवी एक्सप्लेन करी थी, ये उसका अगला पार्ट है तो अगर आपने पहला पार्ट नहीं देखा है तो जाकर ज़रूर देख लेना। अदरवाइज़ आपको यहाँ पर चीज़ें समझ में नहीं आएँगी। उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो मूवी की स्टार्टिंग में हम देखते हैं लारस और उसके भाई बेगस को। इसके अंदर आपने लारस को पहचान लिया होगा, जिसको हमने पहले पार्ट में देखा था, जो कि एक पैरानॉर्मल एक्सपर्ट है। और वो अपने भाई बेगस के साथ एक घर में जाती है, जो कि उसी डॉल के कब्जे में था। यानी कि उस डॉल के अंदर वो जो बच्ची की आत्मा थी, उसके अंडर में। अब वहाँ पर वो लोग ये देखते हैं कि एक बच्ची के ऊपर उस डॉल वाली स्पिरिट ने कब्जा कर लिया था। लारस उस स्पिरिट को उस बच्ची की बॉडी छोड़कर चले जाने को कहती है। इस पर वो पजेस्ड लड़की के अंदर वो जो स्पिरिट थी वो एक खतरनाक आवाज़ में लारस को ये कहती है कि वो उस लड़की की बॉडी से निकल जाएगी, लेकिन उसे अब लारस से भी बदला चाहिए, क्योंकि आखिरी टाइम उसने डैनियल को बचाने की कोशिश करी थी, बावजूद इसके कि वो गिल्टी था। उसी की वजह से उस स्पिरिट ने अपना पूरा परिवार खो दिया था और अब वो लारस को भी एहसास दिलाना चाहती थी कि अपनों को खो देने का दर्द कैसा होता है। इसके तुरंत बाद ही उस डॉल की स्पिरिट उस लड़की को मार देती है, जिसकी बॉडी में उसने घर कर रखा था। वहीं दूसरी तरफ़ हमको दिखाया जाता है कि लारस की बेटी अब उस डॉल वाली स्पिरिट से पजेस हो गई थी और वो अपनी मेड को मार देती है एंड लेटर ऑन फिर स्पिरिट उसको भी मार डालती है। जिसके बाद में लारस और बेगस घर पहुँचते हैं तो उनके पैरों तले ज़मीन खिसक जाती है। लारस अपनी बेटी और उस मेड की लाश को टंगा देखती है, जिसके बाद में लारस फूट फूट कर रोने लगती है। अब यहाँ पर ये वाली जो कहानी है ना, यानी कि पिछले पार्ट से जो लिंक होता है, वो यहीं पर खत्म हो जाता है। अब इसके आगे से एक नई कहानी शुरू होती है जहाँ पर ये वाली स्पिरिट नहीं होगी, लेकिन वहाँ पर और भी कुछ भयानक होने वाला है। खैर, अब हमको एक नई फैमिली को दिखाया जाता है, जिसके अंदर हस्बैंड अल्डो है, उसकी वाइफ मायरा है और उनकी बेटी कायला। ये एक बहुत ही हैप्पी फैमिली थी। मायरा अपनी बेटी कायला के साथ ट्रेजर हंटिंग का गेम खेल रही होती है और कायला उसको रिकॉर्ड कर रही थी। कायला अक्सर छोटे छोटे मोमेंट्स को रिकॉर्ड किया करती थी और उन्हें कार्ड्स में स्टोर करके रखा करती। ये एक बहुत ही अच्छा मोमेंट था उनके लिए। इसके बाद अल्डो वहाँ पर आता है और आज वो मायरा को कहीं बाहर ले जाने वाला था। वो प्लान करता है कि वो लोग कायला को उसकी नानी के घर छोड़ देंगे और फिर अल्डो और मायरा चले जाएँगे। घर का ध्यान रखने के लिए वो अपनी मेड यानी को कहकर निकल जाते हैं। वो सभी रास्ते पर होते हैं और तीनों हँसते हुए गाड़ी में एंजॉय कर रहे थे। कायला ने अपने हाथ में डॉल को भी लिया हुआ था, जो कि उसकी बहुत ही फेवरेट थी। सब कुछ ठीक चल रहा होता है, लेकिन तभी अचानक से ही अल्डो फील करता है कि उसके कार के ब्रेक्स फेल हो चुके हैं। अब वो इससे पहले कुछ कर पाता, सामने एक पार्क हुई गाड़ी से उसकी कार टकरा जाती है, जिससे कि वो सब एकदम से ही डिसबैलेंस हो जाते हैं। अनफॉर्चुनेटली उसी समय दूर से एक ट्रक उनकी तरफ़ आता है, जो कि अल्डो की कार को तेज़ी से हिट कर देता है। अब इस एक्सीडेंट में अल्डो और मायरा बस इंजर्ड होते हैं, लेकिन उनकी बच्ची कायला मारी जाती है और ये एक बहुत ही बड़ा सदमा था उनके लिए। और ऐसा क्यों है, इसके बारे में मैं थोड़ी देर में बात करूँगा। खैर, इसके बाद में सीन सीधा छह महीने शिफ्ट हो जाता है। अब यहाँ पर हम देखते हैं कि अल्डो अपनी बेटी कायला के गम से उभर चुका था, लेकिन उसकी बीवी मायरा अभी भी कायला के ही ख्यालों में खोई रहती थी। वो कायला के साथ बिताए हुए मोमेंट्स को देखती रहती और खुश होती। अक्सर मायरा कायला को उसके डॉल के साथ ही याद किया करती थी। अब एक रात जब मायरा अपने कमरे में सो रही होती है, तभी उसे अचानक से ये फील होता है जैसे अभी किसी ने वॉशरूम का फ्लश ऑन किया हो और तुरंत ही टीवी भी चालू किया हो।
उसके लिए ये शॉकिंग चीज थी क्योंकि ऐसी एक्टिविटी अक्सर कायला ही किया करती थी। अब ये बात वो अर्लो को भी बताती है, लेकिन वो इस बात को महज उसका एक वहम बोल देता है। अगले दिन मायरा अपनी मेड यानी से पूछती है कि क्या कल रात उसने वॉशरूम फ्लश किया था और टीवी ऑन किया। इस पर उसकी मेड भी थोड़ी सी हैरान हो जाती है क्योंकि टीवी तो पिछले एक वीक से खराब पड़ा था। वेल अगले सीन में हम देखते हैं कि मायरा की फ्रेंड एल्सा उससे मिलने आ रही होती है और इतने समय में मायरा पहली बार इतनी रिलैक्स थी। वो एल्सा के सामने अपना दुख दर्द बताती है, जिसमें वो उसे ये भी कहती है कि कभी कभी उसे कायला की प्रेजेंस इस घर में महसूस होती है और इस चीज को क्लियर करने के लिए दोनों एक रिचुअल करने की सोचते हैं। एल्सा को वैसे तो भूत प्रेतों में कोई विश्वास नहीं था, लेकिन इसके बावजूद बस सेल्फ सेटिस्फेक्शन के लिए दोनों एक पैरानॉर्मल रिचुअल को अंजाम देते हैं। इस रिचुअल के अकॉर्डिंग आप जिस भी स्पिरिट से कॉन्टेक्ट करना चाहते हो, आपको उसकी किसी भी फेवरेट चीज को रिचुअल में शामिल करना होगा और इसका एक स्ट्रिक्ट रूल भी होता है जिसके अकॉर्डिंग रिचुअल एंड होने के बाद चाहे आत्मा दिखे या फिर नहीं, उन्हें प्रेयर जरूर करना है। और कायला की फेवरेट चीज उसकी वही डॉल थी। खैर अब वो दोनों उस रिचुअल को परफॉर्म कर रहे होते हैं और सब कुछ ठीक जा रहा था, लेकिन तभी उनकी मेट जो होती है यानी वो वहां पर आ जाती है, जिससे कि वो दोनों ही डिस्ट्रैक्ट हो जाते हैं और बिना प्रेयर्स किए ही वहां से चले जाते हैं। लेकिन तभी हम ये नोटिस कर पाते हैं कि उस डॉल ने अभी ब्लिंक किया है, जिसका मतलब ये था कि इस रिचुअल के इंस्ट्रक्शंस जो थे वो टूट गए थे। खैर अल्डो मायरा को मैसेज करता है कि काम की वजह से आज उसे ऑफिस में ही रुकना पड़ेगा और इस वजह से एल्सा आज मायरा के साथ उसके घर पर ही रुकती है। मायरा शावर ले रही होती है कि तभी उसे फील होता है कि पीछे से कोई हाथ उसके सर पर शैम्पू कर रहा है और अगले ही पल जब वो पीछे मुड़ती है तो उसको एक स्पिरिट दिखती है जो कि कायला की थी, यानी कि इस डॉल के अंदर कायला की स्पिरिट आ गई थी और यहाँ पर जो भी चीजें शुरुआत में हो रही थी वो कायला की स्पिरिट कर रही थी, यानी कि टीवी को ऑन करना और फ्लश ऑन करना इत्यादि। खैर इसके बाद में वो स्पिरिट वहां से गायब हो जाती है और तभी उसे कांच पर मॉम लिखा हुआ दिखता है। इससे मायरा बहुत घबरा जाती है और डरते हुए बाहर आती है और एल्सा उसको शांत करती है। अब दोस्तों आपने इस कहानी को आधा देख लिया है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ कि इस मूवी के अंदर और पिछली मूवी के अंदर पैरानॉर्मल इन्वेस्टिगेटर का नाम क्या है। अगली सुबह एल्सा अपने घर चली जाती है और अर्लो वापस घर आ जाता है। मायरा ऊपर छत पर कपड़े सुखा रही थी, लेकिन यहाँ भी एक अजीब सा वाकया होता है। जैसे ही मायरा कपड़ों को बकेट में डालती है वो कपड़े अपने आप उसे रस्सी पर टंगे मिलते हैं। तभी उसे बकेट में वही कायला वाली डॉल दिखाई देती है जिसको देखकर वो डर कर चिल्लाती है और जब अल्डो वहां पर आता है तब मायरा उसे कायला की डॉल के बारे में बताती है जो कि बकेट के अंदर थी। अब इस पर अल्डो जब बकेट के अंदर देखता है तो उसके अंदर कोई भी डॉल नहीं होती। जब अल्डो और मायरा कायला के रूम में जाते हैं तो उन्हें वहां पर वो डॉल दिखती है। सेम डे शाम को मायरा एक रूम से बाहर जा रही होती है कि तभी उसे डॉल वहां पर रखी हुई मिलती है, लेकिन तभी उसे बेसमेंट से आवाज आती है, मॉम, जो कि ऑब्वियसली कायला की स्पिरिट नहीं बोली थी। जब मायरा बेसमेंट के अंदर जाती है तो वहां पर उसको ट्रेजर लिखा हुआ दिखता है जो कि ठीक कायला के स्टाइल में था।
तभी पीछे से कायला की स्पिरिट आकर कसकर मायरा को पकड़ लेती है और इस चीज से उसका हस्बैंड अर्लो ये समझने लगता है कि मायरा बहुत ही ज्यादा मेंटली अनस्टेबल हो गई है। अगले दिन वो मायरा को एक साइकियाट्रिस्ट के पास में दिखाता है, जिस पर उनका भी यही कहना था कि मायरा को एक प्लेजेंट ट्रिप की जरूरत है और उसको शौक से बाहर लाना होगा, इसलिए उसे कहीं पर बाहर ले जाना चाहिए। अगले दिन अर्लो भी ठीक वैसा ही कुछ करता है। मायरा को बाहर एक एंजॉइंग ट्रिप पर वो ले जाता है और उन दोनों का दिन बहुत ही अच्छा गुजरता है। लेकिन रात को जब मायरा सो रही होती है तो उसे सेम एक्टिविटी महसूस होती है। मायरा बाथरूम में फ्लश करके टीवी ऑन करने की आवाज सुनती है, जिससे वो जाग जाती है। वो जब बाहर जाती है तो उसे कायला की स्पिरिट दिख रही थी। भगदड़ में गलती से मायरा बगल में उस पूल में गिर जाती है और डूबने लगती है और चिल्लाने लगती है। उसके चिल्लाने को सुनकर अर्लो नींद से जाग जाता है और बड़ी मुश्किल से मायरा को बचाता है। इससे अर्लो अब मायरा से बहुत ही ज्यादा परेशान हो चुका था और इसी वजह से अगले दिन दोनों रिटर्न आ जाते हैं। अब से अर्लो एल्सा को मायरा के पास रहने को छोड़ देता है और खुद ज्यादा समय ऑफिस में ही बिताने लगता है। अब इसके बाद में एल्सा परेशान मायरा की मदद करने के लिए उसको लारस के पास ले जाती है, जिसे हमने स्टार्टिंग में देखा था और पिछली मूवी में देखा था। लारस को वो अपना पूरा हादसा बताती है, लेकिन लारस उनकी मदद करने से इनकार कर देती है, क्योंकि दो साल पहले उसने इसी डॉल के चलते अपनी बेटी खोई थी। यानी कि ये जो कहानी है इसका जंप दो साल का है, यानी कि टाइम शिफ्ट दो साल का है। लेकिन वहीं पर लारस का भाई बेगस भी होता है और वो भी इन चीजों का अच्छा जानकार था और वो उनकी मदद करने के लिए तैयार हो जाता है। फिर बेगस मायरा के घर जाता है और वहां पर चीजों को ऑब्जर्व करने के बाद उनसे ये कहता है कि असल में उनकी बेटी यानी कि कायला की स्पिरिट उन्हें कुछ बताना चाहती है, इसलिए आज रात को उससे बिना डरे वो एक रिचुअल परफॉर्म करना चाहता है और वो ये देखेंगे कि कायला की स्पिरिट क्या सिग्नल देती है। तो अब इसके बाद में रात को बेगस और एल्सा उस रात घर में नहीं रुकते, क्योंकि ये जो रिचुअल है वो मायरा को अकेले ही परफॉर्म करना होगा। मायरा इस रिचुअल को कर रही थी कि तभी उसे पेपर पर 26 लिखा हुआ एक क्लू मिलता है, जो कि उसको हिंट करता है कि वो कायला के रूम में जाए। लेकिन जब मायरा कायला के कमरे में जाती है तो उसे कोई भी ऐसा 26 लिखा हुआ ऑब्जेक्ट नहीं मिलता जिससे कि कायला की स्पिरिट का दिया हुआ क्लू सेटिस्फाई हो पाए। और इसी बीच उसे बेड पर रखे हुए वो 25 कार्ड्स दिखाई देते हैं, जिनमें वो रिकॉर्डिंग थी जो कि कायला ने मरने से पहले करी थी। इसका मतलब यह है कि ट्वेंटी कार्ड की रिकॉर्डिंग में कुछ राज छुपा हुआ है, लेकिन वो उसको कार्ड कहीं पर भी नहीं मिलता। इसी बीच अर्लो घर पर एक डॉक्टर को लेकर आता है और मायरा से कहता है कि अब से ये डॉक्टर उसे यहीं पर ट्रीटमेंट देगी। अब इसके बाद में वो डॉक्टर उस डॉल को हाथ में ले लेती है, जो कि उसकी जिंदगी की सबसे बड़ी गलती होती है, क्योंकि बेगस ने मायरा को कहा था कि रिचुअल के बीच में अगर कोई भी स्ट्रेंजर उस डॉल को छुएगा तो फिर वो स्पिरिट उस शख्स को नुकसान पहुंचा सकती है, और होता भी ठीक ऐसा ही है। उधर हम देखते हैं कि लारस को उसकी मरी हुई बेटी एक सिग्नल देती है कि उसे उस फैमिली की मदद करनी चाहिए, यानी कि यहाँ से कहानी काफी ज्यादा दिलचस्प होने वाली है। खैर यहाँ पर हम देखते हैं कि अचानक से कायला की स्पिरिट बुरी तरह से उस डॉक्टर को मारती है और लगभग उसको अधमरा कर देती है। इसके कुछ ही देर के बाद में बेगस और लारस वहां पर पहुंचते हैं। लारस भी फाइनली अब रेडी हो गई थी उनकी मदद करने के लिए, जिसके बाद में लारस रिचुअल के जरिए एक दूसरी दुनिया में जाकर उस ट्वेंटी सिक्स्थ कार्ड की लोकेशन को पता करती है कि वो छब्बीसवां कार्ड उसको कहां पर मिलेगा। उसे ये पता चलता है कि उनकी मेड यानी ने गलती से उस कार्ड को बेसमेंट में रखवा दिया था। फिर सभी लोग रियलिटी में आते हैं जहां पर सभी बेसमेंट में जाकर उस कबर्ड को देखते हैं तो उन्हें वहां पर वो ट्वेंटी सिक्स्थ कार्ड मिल जाता है जिसके साथ में वो वीडियो क्लिप होती है। जब वो सभी वीडियो क्लिप को प्ले करते हैं तो वो ये देखते हैं कि उनकी मेड यानी किसी आदमी को पैसे देकर उनकी कार में कुछ करवा रही थी। और दोस्तों अब यहाँ पर खुलते हैं इस मूवी के पहले असली पत्ते। यहाँ पर सिंपल शब्दों में वही थी जिसने कि ब्रेक्स को फेल करवाया था, यानी कि कार के ब्रेक को फेल करवाया था। और ये रिकॉर्डिंग कायला ने एक्सीडेंट से पहले ही करी होती है। ये एक बहुत ही बड़ा सस्पेंस था, लेकिन इससे बड़ा ट्विस्ट अभी आना बाकी था। अब वो सब जाकर यानी से इसके बारे में पूछते हैं तो यानी एक गहरे राज से पर्दा उठाती है। और दोस्तों अब यहाँ पर खुलते हैं इस मूवी के दूसरे असली पत्ते। दरअसल अल्डो और मायरा की शादी के बाद लंबे समय तक उन्हें बच्चा नहीं हो रहा था और यही रीजन था कि कायला को खोने के बाद में मायरा बहुत ही ज्यादा सदमे में थी, क्योंकि बहुत ही मुशक्कतों के बाद में मायरा को बेटी हुई थी। और मैंने आपको स्टार्टिंग में यह भी कहा था कि मायरा के सदमे में रहने का रीजन मैं आपको बाद में बताऊंगा। तो यही रीजन था कि मायरा इतने ज्यादा सदमे में रहने लगी थी। इनफैक्ट डॉक्टर ने स्टार्टिंग में यह भी कह दिया था कि उनको कभी बच्चा नहीं होगा और ये न्यूज वाकई में काफी डिसअपॉइंटिंग थी उनके लिए। अब इसके चलते होता यह है कि मायरा अपने ही दुख में रहने लगती है और वो अल्डो से दूरी बनाने लगती है, यानी कि शादी के तुरंत बाद ही उसने अपने पति से दूरी बना ली थी और इसी वजह से अल्डो अब अपनी सेक्सुअल डिजायर को पूरा नहीं कर पा रहा था और इसलिए वो अपनी मेड यानी के पास में जाता है और उसके साथ में इंटीमेट हो जाता है। लेकिन लेटर ऑन वो रियलाइज करता है कि उसने बहुत बड़ी गलती कर दी है और वो बहुत ही ज्यादा गिल्टी फील करता है। और जब अगली बार से यानी उसके करीब आने की कोशिश करती है तब अल्डो उसे दूरी बनाने लगता है। और यहाँ पर एक और राज ये खुलता है कि यानी उसको पहले से ही पसंद किया करती थी। अब यानी यहाँ पर बहुत कोशिश करती है अल्डो के साथ में एंगेज होने के लिए, लेकिन वो उसको हर बार मना कर देता था और उसे इस बात का भी डर था कि कहीं मायरा को इसके बारे में पता ना चल जाए। इसके कुछ ही समय के बाद में होता यह है कि मायरा के साथ में वो इंटीमेट होता है और लकीली इस बार वो प्रेग्नेंट हो जाती है और बेटी के रूप में कायला इनके घर में आती है। लेकिन यानी को इससे बहुत ही ज्यादा जेलेसी होती है और उससे इनकी खुशियां बर्दाश्त नहीं हो रही थी और इसी फ्रस्ट्रेशन में उसने एक प्लान बनाया कि वो उनकी गाड़ी के ब्रेक्स को फेल कर देगी और पूरी फैमिली को ही तबाह कर देगी। अब इसमें होता यह है कि कायला तो मारी जाती है, लेकिन मरने से पहले ही कायला ने रिकॉर्डिंग कर ली थी कि यानी ने यहाँ पर ब्रेक्स फेल किए थे और यही सारी बातें उसकी स्पिरिट मायरा को बताने की कोशिश कर रही थी। लेकिन जब भी कायला उसके करीब जाती थी तो मायरा डर कर शॉक्ड हो जाती थी। इसके बाद में अब पूरे घर में एक अजीब सी वाइब्स आने लगती हैं। कायला की स्पिरिट पूरे घर के डोर को लॉक कर देती है और वो लारस और बेगस को भी बेहोश कर देती है ताकि वो बीच में आकर यानी की जान ना बचा पाए, क्योंकि अब कायला की स्पिरिट उसके परिवार के साथ किए गए धोखे का बदला लेना चाहती थी। लेकिन इससे पहले कि कायला उस तक पहुंचे, यानी मायरा को मारना शुरू कर देती है और उसे बुरी तरह से इंजर्ड कर देती है। जब अल्डो उसे बचाने जाता है तो वो अल्डो को भी ऊपर के फ्लोर से नीचे गिरा देती है। फिर मायरा भी कायला के साथ ऊपर से नीचे गिरती है और अब तीनों ही इंजर्ड पड़े होते हैं। तभी कायला की स्पिरिट मायरा की बॉडी को पजेस कर लेती है ताकि उसके जरिए वो कायला को मार सके और होता भी कुछ ऐसा ही है। कायला मायरा की बॉडी में दाखिल होकर यानी को बुरी तरह मारती है, उसे कई गहरे जख्म देती है और वो चाकू घोंपकर उसकी आंख तक भी निकाल लेती है।
और ये पोजेशन का एक बहुत ही डरावना मंजर चल रहा होता है। यानी उससे बचने के लिए एसी डक्ट के अंदर भागने लगती है, लेकिन कायला की स्पिरिट वहां भी पहुंच जाती है। तब तक लारस और बेगस दोनों होश में आ चुके थे और वो सब मिलकर उन दोनों को बाहर लाते हैं। इधर हम देखते हैं कि अब कायला किसी भी तरह यानी को मार देना चाहती थी, इसलिए वो उसकी बॉडी को पजेस कर लेती है और गले में फांसी का फंदा लगाने लगती है। लेकिन उसके माँ बाप अर्लो और मायरा उससे रिक्वेस्ट करते हैं कि वो यानी को छोड़ दे और जो कुछ भी हुआ उसकी सजा उसको मिलेगी। अब सबकी रिक्वेस्ट करने के बाद में कायला मान जाती है और आखिरकार वो भी तो एक बच्ची ही थी, रहम और मासूमियत तो आना ही था। इसके बाद में आखिरी टाइम वो अपने मॉम डैड से अलविदा लेती है और फिर मुक्त हो जाती है, यानी कि आफ्टर लाइफ में चली जाती है, क्योंकि वो एक प्योर सोल थी। तभी पुलिस और एम्बुलेंस को वहां पर बुलाया जाता है और तीनों के तीनों जो कि इंजर्ड थे उनको हॉस्पिटल ले जाया जाता है। इसके बाद सीधा सीन एक साल आगे जाता है, जहां पर हम ये देखते हैं कि मायरा अर्लो को डिवोर्स के पेपर्स भेजती है, जिनको पढ़ते हुए वो बहुत ही इमोशनल हो रहा था। मायरा उसको डिवोर्स दे रही थी क्योंकि उसने यानी के साथ नाजायज संबंध बनाए थे। लेकिन जब दोनों कायला की डेथ एनिवर्सरी पर उसकी कब्र के सामने मिलते हैं तो दोनों ही काफी इमोशनल हो जाते हैं और मायरा भी उसको माफ कर देती है, क्योंकि कहीं ना कहीं वो जानती थी कि उसकी भी थोड़ी बहुत गलती थी, जिसका सिंपल सा मतलब था कि इन दोनों का जो प्यार का बॉन्ड था वो बहुत ही अच्छा था। अब आखिर में हमको एक बात और पता चलती है कि यानी को लाइफ टाइम इम्प्रिजनमेंट हुआ है और बूम, इसी के साथ में डॉल टू मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है। तो दोस्तों ये थी डॉल मूवी का पार्ट टू। उम्मीद करता हूं कि आपको ये भी पसंद आया होगा और अगला पार्ट भी जल्दी से आने वाला है, तो फटाफट वीडियो को लाइक कर दो, कमेंट कर दो कि आपको इसका नेक्स्ट पार्ट जल्दी से जल्दी चाहिए या फिर नहीं। तो वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर देना, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए इसी तरह की बेहतरीन मूवीज को देखने के लिए। तो मैं आप सबको मिलता हूं अगली वीडियो के साथ में, तब तक के लिए।